हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो भाई वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो। तो भाई आज अपने सामने खड़ी है टाटा की पंच। बात करें अपन इस गाड़ी के बारे में तो भाई ये जो गाड़ी है टाटा की तरफ से आपको माइक्रो सीवी सेगमेंट में आपको ऑफरिंग देखने को मिलती है। बात करें भाई अपन इसके कुछ मेन कॉम्पिटिशन के बारे में तो भाई रेनॉल्ट के काइगर, निसान की मैग्नेट, सिट्रन की सी थ्री और मारुति की स्विफ्ट आपको इसका कुछ मेन कॉम्पिटिटर देखने को मिलता है। प्राइसिंग की बात करें तो भाई इसका जो सेगमेंट है जनरली भाई छः लाख से पाँच लाख से स्टार्टिंग होके बारह लाख तक हाईएस्ट एक शोरूम आपको देखने को मिलेगा। बात करें इस पर्टिकुलर tata punch के बारे में तो ये जो गाड़ी है इसका जो है प्राइस सेगमेंट है छः लाख से नौ लाख के बीच में एक शोरूम आपको देखने को मिलता है। पर्टिकुलरली बात करें दोस्तों इस वाली गाड़ी के बारे में तो ये आपको एडवेंचर वर्जन देखने को मिलता है tata punch का। और बात करें भाई अपन इसके कुछ सेल्स नंबर के बारे में तो भाई दस हज़ार से बारह हज़ार पर मंथ की सेल्स आपको इस गाड़ी की देखने को मिलती है। सेगमेंट की बाकी गाड़ियों की भी सेल्स डिस्प्ले पे आपको दिख रही होगी। स्टार्ट करें दोस्तों इस गाड़ी की की से। की की बात करें तो भाई आपको नॉर्मल की देखने को मिल जाती है। लॉक, अनलॉक और हेडलैम्प का आपको ऑप्शन मिलता है। कीलेस एंट्री आपको इसमें प्रोवाइडेड नहीं की है, ऊपर वाले वेरिएंट में आपको कीलेस एंट्री दी गई है। स्टार्ट करें इस गाड़ी के फ्रंट से तो भाई फ्रंट का जो लुक है काफ़ी अच्छा और काफ़ी बल्कि लुक दिया गया है। स्टार्ट करते भाई ऊपर की साइड से तो भाई आपको डीआरएल मिलते हैं, रिफ्लेक्टेड बेस डीआरएल मिलता है और आपको एलईडी नहीं मिलता है, इसमें हेलोजन बल्ब देखने को मिल जाता है। इंडिकेटर भी आपको ऊपर प्रोवाइडेड किया गया है, उसके नीचे से आपको भाई पियानो ब्लैक की फिनिशिंग भी दी गई है। बात करें अपन इसके हेडलैम्प के बारे में तो भाई हेडलैम्प भी आपको रिफ्लेक्टर बेस हेडलैम्प दिया गया है। साइड में आपको एयर वेंट मिल जाता है जो कि प्रैक्टिकल दिया गया है और नीचे आपको फॉग लैम्प का प्रोविज़न नहीं दिया गया है। और बात करें अपन इस गाड़ी के बारे में तो वही मोटी मोटी क्लाइडिंग देखने को मिल जाती है आपको साइड में, 360 डिग्री कवर करती है गाड़ी को। और बात करें फ्रंट में, फ्रंट की बात करें तो भाई आपको पियानो ब्लैक में ऊपर वाली ग्रिल देखने को मिल जाती है। नीचे की बात करें तो भाई आपको जो है ट्रायो पैटर्न में नीचे वाली ग्रिल्स भी देखने को मिल जाती है। अंडर बॉडी काफ़ी अच्छी पैक की गई है गाड़ी की। और बात करें अपन इस गाड़ी के बारे में तो भाई ये जो गाड़ी का स्टांस है ना, मतलब बहुत अच्छा स्टांस है और बहुत बेहतरीन काम किया गया है। और गाड़ी में जो इसकी एडवर्टाइजमेंट भी हुई थी वो भी काफ़ी अच्छी है। रिफाइनमेंट फर्स्ट लोड के बाद रिफाइनमेंट भी काफ़ी अच्छी हो गई है। अलॉयज़ की बात करें तो भाई आपको जो है स्टील रिम दे, देखने को मिलते हैं, ऊपर आपको व्हील कवर ही देखने को मिलता है। बात करें टायर साइज़ के बारे में तो tyre size one eighty five seventy R fifteen आपको टायर साइज़ देखने को मिलता है। स्टील रिम आपको बता ही दिया है, आपको सस्पेंशन का ट्रेवल भी काफ़ी अच्छा दिया गया है। तो भाई छोटा मोटा ऑफ रोड में गाड़ी में कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। ओ आर वी एम में आपको इंडिकेटर दिए गए हैं और बाकी आपको जो है मैट फिनिशिंग ही दी गई है चारों तरफ गाड़ी के, और क्रोम की फिनिशिंग आपको टॉप वेरिएंट में दी गई है। साइड में आपको है कलर्ड डोर हैंडल मिल जाते हैं जो कि अच्छी चीज़ है भाई, वरना ये भी आप मैट में ही दे सकते थे। रियर डोर हैंडल की बात करें तो भाई आपको ऊपर की साइड प्लेस मिल जाता है। साइड में आप देखें तो भाई आपको ट्रायो पैटर्न में टेल लैम्प देखने को मिल जाते हैं और आपको इंडिकेटर भी इधर ही दिया गया है। ऊपर आप देखें तो काफ़ी क्लीन रूफ दी गई है और हाई माउंट स्टॉप लैम्प भी आपको देखने को इधर मिल जाता है। और बात करें अपन इसमें जो है रियर वाइपर वॉशर आपको देखने को नहीं मिल जाता है और टाटा का लोकल फॉर वोकल देखने को मिल जाता है। राइनो आपको बना हुआ मिल जाता है गाड़ी का, टाटा का ईस्टर एग आपको इसमें देखने को मिल ही जाता है। सेंटर में आ जाए तो भाई टाटा का आपको लोगो मिल जाता है, पंच की आपको बेजिंग भी दी गई है। और साइड टाटा के लोगों के साइड आप नोटिस करें तो भाई काफ़ी उभरा उभरा दिया गया है लोगों को हाईलाइट करने के लिए। नीचे आप देखें तो भाई ट्रायो पैटर्न रिफ्लेक्टर दिया गया है, लाइसेंस प्लेट की लाइट एलईडी में दी गई है। अब बात कर लेते हैं इस गाड़ी के बूट के बारे में। तो बूट की बात करें तो भाई ठीक ठाक बूट दिया गया है, सेगमेंट के हिसाब से अच्छा ही है, ज़्यादा बड़ा भी नहीं ज़्यादा छोटा भी नहीं, एडिक्वेट बूट स्पेस है। लोडिंग लिप की बात करें तो लोडिंग लिप भी ठीक ठाक लोडिंग लिप आपको देखने को मिल जाता है। थोड़ी मशक्क़त लगेगी पर गाड़ी भी इतनी ऊंची नहीं है तो उसमें कोई दो राय वाली बात नहीं है। टाटा का है पंचर किट आपको इसमें देखने को मिल जाता है। नीचे आप देखें तो टूल्स आपको स्पेयर टायर भी देखने को मिल जाता है। स्पेयर टायर छोटा नहीं है, वही 15 इंच का स्पेयर टायर आपको इधर देखने को मिल जाता है। पार्सल शेल्फ भी आपको देखने को मिल जाएगा इधर, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है, सामान वामान रखने में ईजीएस हो जाता है। और जो feel and touch of material है वो काफ़ी अच्छी है इस गाड़ी की और फिट एंड फिनिश भी काफ़ी अच्छी दी गई है। चलते हैं अब ड्राइवर साइड के डोर की साइड। डोर की बात करते हैं भाई, डोर 90 डिग्री ओपन डोर होता है, मतलब इस सेगमेंट में 90 डिग्री काफ़ी मतलब काफ़ी गाड़ियों में नहीं आता है, इस गाड़ी में आता है, काफ़ी अच्छी चीज़ है। इंग्रेस एग्रेस में काफ़ी आराम हो जाता है इस चीज़ में। दोस्तों आपको इसमें कीलेस एंट्री नहीं मिलती तो आपको मैनुअल ही की लगानी पड़ेगी। अब बात कर लेते हैं भाई इस गाड़ी के इंटीरियर के बारे में। इंटीरियर की बात करें तो भाई आपको फैब्रिक में सीट्स देखने को मिल जाएगी। सीट्स की बात करें तो भाई आपको मैनुअली एडजस्टेबल सीट्स देखने को मिलेगी। नीचे चले तो भाई आपको एक्सीलेटर क्लच ब्रेक दिया गया है, मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ आपको ये देखने को मिलता है। डोर की बात करें तो भाई डोर आपको काफ़ी प्रीमियम दिया गया है, जो texture and feel and touch of material है, एक जो स्ट्रॉन्ग थर्ड है ना वो गाड़ी देती है, मतलब 5 स्टार रेटेड गाड़ी है। तो भाई ये सब तो छोटी मोटी बातें हैं इसके लिए। ट्विटर आपको देखने को मिल जाता है, डोर हैंडल आपको देखने को मिल जाता है ग्लोसी फिनिश में, इलेक्ट्रॉनिक एडजस्टेबल आपको मिरर देखने को मिल जाएंगे, चारों आपको इलेक्ट्रिक विंडोज़ देखने को मिल जाएगी, विंडो लॉक करने का बटन भी दिया गया है। ये जो आपको है सिल्वर कलर की जो फिनिश है वो आपको आगे तक देखने को मिलती है डोर की, हालांकि सॉफ्ट फिनिश नहीं है। यहाँ पे आपको ग्रेब हैंडल देखने को भी मिल जाएगा। और जो डोर का जो है 4-5 पैनल दिए गए हैं, तो मतलब आप सोच सकते हो कि कितना प्रीमियम है डोर। और नीचे आप देखें तो भाई आपको जो है बोतल होल्डर की स्पेस मिल जाती है और अम्ब्रेला होल्डर की स्पेस भी दी गई है। स्पीकर ग्रिल आपको देखने को मिलती है। इंटीरियर में आप जाके बैठे हैं तो भाई जो सीट का कंफर्ट है, अंदर थाई सपोर्ट और जो साइड के बोस्टर का सपोर्ट है वो काफ़ी अच्छा दिया गया है। आगे आप देखें तो भाई आपको पूरा बोनट देखने को विजिबल है, जो कि दोस्तों एक काफ़ी अच्छी चीज़ है। एक माइक्रो एसयूवी के लिए इतना अच्छा स्टांस और इतना अच्छा व्यू पूरा मतलब देखने वगैरह में भी कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली इस गाड़ी में। अब भाई चालू कर लेते हैं गाड़ी को, और चालू करते ही जो है आपको छोटी सी डिस्प्ले देखने को मिलती है लेफ्ट साइड में। जो जो जैसे कि इस गाड़ी में जो जो फीचर्स चाहिए हो ना वही फीचर दिए गए हैं टाटा की तरफ से। आपको जो है टिल्ट स्टीयरिंग मिलता है, टेलीस्कोपिक स्टीयरिंग नहीं मिलता है। लेफ्ट साइड के कंट्रोल भाई आपको सिर्फ म्यूजिक सिस्टम के मिलता है, क्रूज कंट्रोल आपको इस गाड़ी में देखने को नहीं मिलता है। और बात करें अपन इस गाड़ी के बारे में तो भाई म्यूजिक सिस्टम है ना, आपको जो है नॉर्मल म्यूजिक सिस्टम दिया गया है। अब दोस्तों चलते हैं इस गाड़ी के इंफोटेनमेंट डिस्प्ले की तरफ। तो भाई डिस्प्ले की बात करते तो आपको जो नॉर्मल डाइस है वैसे दिए गए हैं। सेंटर में आपको जो है फ्यूल गेज दिया गया है, टेम्परेचर गेज भी आपको दिया गया है और बाहर का जो टेम्परेचर है ट्रिप्स ए बी आपको इधर प्रोवाइडेड किया गया है। बेसिक है, कुछ ज़्यादा बड़ी चीज़ नहीं है, नॉर्मल जो आते हैं गाड़ियों में वैसे ही दिए गए हैं और इसमें कुछ ज़्यादा ऐसे इंपॉर्टेंट नहीं दिखता है। साइड में एसी वेंट मिलता है पियानो ब्लैक फिनिशिंग के साथ। और दोस्तों आपको जो है मोड्स भी मिल जाता है, आपको ड्राइव मोड्स मिल जाता है, economy drive, sports mode drive. तो भाई इस मोड से काफ़ी फ़र्क पड़ जाता है, एफिशिएंस भी हो जाता है और जब आपको पावर चाहिए जब आपको पावर भी मिल जाती है। डैशबोर्ड के ऊपर की जो ओडोमीटर के ऊपर वाला टच एंड फील की बात करें, वही टच एंड फील है जो मतलब आपको डोर्स पे दिया गया है, वो काफ़ी अच्छा है। ट्रायो पैटर्न आपको दिया गया है जबकि मतलब एक टाटा का ट्रेडमार्क हो गया है भाई, गाड़ी के टेल लैम्प में भी ट्रायो पैटर्न और भाई इंटीरियर में भी काफ़ी काफ़ी जगह ट्रायो पैटर्न दिया गया है। ग्लो बॉक्स जो है काफ़ी प्रैक्टिकल दिया गया है, तीन से चार बोतल आप आराम से रख सकते हैं इसमें। और ऊपर बात करें तो आपको हेलोजन लाइट्स भी दी गई है। साइड में आपको जो है सनसेट दिया गया है, इसमें कोई आपको वैनिटी मिरर देखने को नहीं मिलता है। डिस्प्ले की बात करें तो भाई बिल्कुल छोटा सा बेसिक डिस्प्ले आपको देखने को मिल जाता है इधर, और जो है आपको वॉल्यूम के कंट्रोल्स मिल जाते हैं। और आप बात करें छोटे मोटे जो कंट्रोल्स है, एसी वगैरह के कंट्रोल्स, वो भी आपको दिए गए हैं। आपको ट्रैक है चेंज करने वगैरह के बटन भी आपको सेंटर कंसोल में दिए गए हैं। आपको जो है एक्सप्रेस कूलिंग मिल जाता है इस गाड़ी में, तो भाई काफ़ी जल्दी गाड़ी का केबिन कूल हो सकता है। टाटा का जो एक्सप्रेस कूलिंग है वो काफ़ी अच्छा रहता है। और जो आपको जो है कंट्रोल नॉर्मल कंट्रोल ही दिए गए हैं और आपको जो है टेम्परेचर शो नहीं होता है टेम्परेचर। और आप देखें भाई अंदर की साइड तो आपको जो है यूएसबी का पोर्ट मिल जाता है, ऑक्स का पोर्ट मिल जाता है, एक ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट भी देखने को मिलता है। वायरलेस चार्जिंग आपको इस वाले वेरिएंट में नहीं मिलती है, अपर वाले वेरिएंट में शायद आपको वायरलेस चार्जिंग भी प्रोवाइडेड की गई है। गियर बॉक्स की बात करें तो गियर बॉक्स काफ़ी रिफाइंड गियर बॉक्स है। एक तो आपको पेट्रोल इंजन मिल जाता है, फाइव स्पीड का आपको गियर बॉक्स मिल जाता है, फाइव प्लस are आपको गियर बॉक्स दिया गया है। गियर बॉक्स काफ़ी रिफाइंड है। एक तो आपको जो इस गाड़ी का इंजन है, इंजन भी काफ़ी रिफाइंड दिया गया है और आपके जो गियर बॉक्स के अराउंड आपको पियानो ब्लैक की फिनिशिंग दी गई है। नीचे आप देखें तो आपको दो बॉटल होल्डर मिल जाते हैं, चार्जिंग सॉकेट की जगह मिल जाती है, हैंड ब्रेक आपको दिया गया है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं अपन इसके सीट की। सीट्स की बात करें जो आपको जो है फैब्रिक देखने को मिलता है, इसमें भी आपको ट्रायो पैटर्न की इंग्रेस देखने को मिलती है। टाटा की मतलब हर जगह ट्रायो पैटर्न डाल रखा है तो इधर भी डाल रखा है। सीट्स की बात करें तो अंदर थाई सपोर्ट भी काफ़ी अच्छा है, साइड के बोस्टर भी काफ़ी अच्छा सपोर्ट रखते हैं सीट्स का। अब चलता है भाई अपन इस गाड़ी के रियर डोर की तरफ। रियर की बात कर लेते हैं भाई, रियर में क्या क्या कंफर्ट दिया गया है और क्या क्या लेग स्पेस आपको प्रोवाइडेड किया गया है। डोर हैंडल की बात करें तो ऊपर साइड में आपको डोर हैंडल प्रोवाइडेड किया गया है। इंटीरियर में अंदर देखें तो भाई आपको वही फैब्रिक आगे था वैसे ही आपको फैब्रिक रियर सीट में भी दिया गया है। डोर की बात कर लें अपन सबसे पहले तो भाई डोर में जो आपको है सबसे पहले आपको जो वही सिल्वर कलर का एक्सेंट आगे था वैसा आपको देखने को मिलता है। पियानो ब्लैक फिनिशिंग, स्पीकर और आपको बॉटल होल्डर की स्पेस मिल जाती है।
अब चलते हैं इंटीरियर की तरफ। इंटीरियर में बैठते ही भाई सबसे पहला जो एक कंफर्टेबल सीट है वो आपको महसूस होने वाली है। फैब्रिक में भाई हालांकि अच्छा है, कंपनी की तरफ से दिया गया है, बाकी जो लेदर की जो लाइफ होती है वो ज़्यादा होती है और फैब्रिक जल्दी ही गंदा हो जाएगा। और अपन अंदर इंटीरियर में देखें तो आपको हेलोजन लाइट्स देखने को मिलती है, ऐसा कुछ डैशबोर्ड आपको देखने को मिलता है। लेग स्पेस की बात करें तो leg space adequate leg space आपको इधर प्रोवाइडेड किया गया है। हेड स्पेस भी काफ़ी अच्छा दिया गया है गाड़ी में। तो भाई पीछे आपको दो लोग आराम से जा सकते हैं, तीन लोग भाई थोड़ा मुश्किल होगा। तीन लोग का मैं मतलब साफ साफ कह रहा हूँ भाई, तीन लोग नहीं जा सकते, मुश्किल होगा, टाइट बैठेंगे। हालांकि छोटी गाड़ी है, हैरियर में मतलब हैरियर जैसी बड़ी गाड़ी में तीन लोग आराम से बैठ पाते हैं। तो भाई ये जो गाड़ी है थोड़ी छोटी है, तो इस हिसाब से आपको दो हेडरेस्ट ही दिए गए हैं इधर, और सेंटर में आपको आर्मरेस्ट इधर प्रोवाइडेड नहीं किया गया है। ये हो गई इसकी रियर सीट। अब दोस्तों बात कर लेते हैं अपन इसके कुछ छोटी छोटी चीज़ों के बारे में। तो भाई आपको जो इस गाड़ी के वाइपर है आपको नॉर्मल वाइपर दिए गए हैं। हेलोजन सेटअप आपको देखने को मिलता है, आप आफ्टर मार्केट एलईडी में भी जा सकते हैं। इंटीरियर कंपार्टमेंट, इंटीरियर की बात करें तो भाई इंटीरियर में आपको जो है हेलोजन देखने को मिलता है। रियर की लाइसेंस सेट आपको एलईडी देखने को मिलती है। और अपन बात करें इस गाड़ी के बारे में तो भाई आपको जो है पंद्रह इंच के अलॉय देखने को मिलते हैं, सोलह इंच आप आफ्टर मार्केट में भी जा सकते हैं। अब बात कर लेते हैं भाई अपन इसके इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में। तो इंजन भाई आपको 85 bhp आपको इंजन देगा और 113 एनएम का आपको इसमें टॉर्क देखने को मिल जाता है। दोस्तों इसमें 1200 सीसी का थ्री सिलेंडर इंजन आपको देखने को मिलता है। बात करें अपन इसके माइलेज की, माइलेज आपको भाई अठारह तक, अठारह से उन्नीस तक का ए आर आई क्लेम है। सिटी की बात करें तो भाई आपको चौदह से पंद्रह का माइलेज बखूबी गाड़ी दे देगी, उसमें कोई दो राय वाली बात नहीं है। और बात कर ले तो भाई अपन को इसमें तीन सौ छियासठ लीटर का आपको बूट स्पेस मिलता है, थ्री हंड्रेड सिक्सटी सिक्स लीटर का आपको बूट स्पेस देखने को मिल जाएगा। थर्टी सेवन लीटर का इसका फ्यूल टैंक है। तो भाई आज की इस वाली वीडियो में इतना ही था। चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना। मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then good bye.